Hello अच्छोड, let's see the question, the question say how many hexagon can be constructed by joining the vertices of quindagon 15 sides if no of the sides of the hexagon is also the side of 15 gun. तो हमार पस ये given है कि हमको ये बताना है कि हम कितने hexagon construct कर सकते हैं using the vertices of 15 gun, means एक ऐसा हमार पस poly gun जी होगी ते होगी 15 sides होगी, अब पर condition ये भी given है कि if no of the sides of the hexagon हमारी क्या होगी side होगी हमारी 15 gun की. Firstly, I will tell you key concept और key concept आपकी help करेगा इस question को solve करने में. तो हमार पस यहाँ पर key concept ये है कि हमको पता है number of non-negative integral solution O A1 plus A2 plus up to so on plus AR is equals to N is ये हमारे equal होते हैं N plus R minus 1 C R minus 1 अब हम क्या है की concept की helps अपने question को solve करेंगे अब देखो Suppose करो मैंने अपर एक vertex चूस कर ली हमारे 15 गणिसमे मैं मान रहा हूँ A अब मैं एक another vertex उसको मैं मान लेता हूँ B अब हमारे पास ये ए और भी को मैं कर रहा हूँ मैं join कर रहा हूँ मैंस do जोइन कर रहा हूँ अब मान लो ये मेरे मेरे पास है first vertex तो जोमारे ये B है ये मेरी second vertex तो नहीं होगी या तो मेरी ये third होगी vertex या होगी मारे ouaisem fourth vertex य या ओगी मारे ये fifth vertex up so on because अगर मैं इसको लिटते में second vertex है तो मेरी A, B बन जेगे एक side 15 gun की और मेरी side बन जेगे मारी hexa gun की B अगर ये मैं मालूम आरपस इन दोनों के बीच में gap कितना है वर्टेक्स है पर इन दोनों के इन दोनों के बीच में gap कितना है A, B का मैं करे जान कि number जिसे मालूम मैं 1 को मालूम A, A, 2, 3 को मालूम आठीकर को मालूम A, 3 तो मैं कहरो कि 3-1 में plus 2 आएगा उसको आपर मैं A मालूम अज़ा आपाँ जेगा B, फिर माला जेगा उन दोनों के अपर 3rd side बन दोनों की आपर C आज़ेगा 9 के 9 वर्टेस को हमने इसलेक्ट नहीं किया और यह A plus B plus C plus D plus E plus सकते तो यह थाई कि तमने वर्टेस के हमापे यूज नहीं किया तो अरे को लगा जेए 9 के अब यहां पर यह जो मारे पर A है या B है या C है या D है या E है या F है यह को नहीं हमारे यहां पर यह आ जेए हम करेंगे put करते हैं अपर क्या put करें कि A is equals to A dash plus 1 B is equals to B dash plus 1 C is equals to C dash plus 1 D is equals to D dash plus 1 E is equals to E dash plus 1 और F is equals to F dash plus 1 तो आप यहां आ पर आ जेगा कि A dash B dash C dash D dash E dash और F dash यहां सारे हमें हमारे greater than equals to 0 आप यह जेए हमारे greater than equals to 0 आप यह जेए कि this implies that कि A dash plus B dash plus C dash plus D dash plus E dash plus F dash plus यह हमारे पर एकल होगा 9 के तो हमारे का बेंपलाई कर देए this implies that कि A dash plus B dash plus C dash plus D dash plus E dash plus F dash यह हमारे पर एकल होजेगा 9 minus 6 means 3 के और अब देखा जाते हमारे आप पर A dash हो जाए B dash C dash D dash या E dash या F dash यह सारे हमारे greater than equal to तो है 0 के बट यह हमारे पर इंटेजर बेंपलाई पर A हो या B हो या C हो या D हो या E हो या F सारे हमारे इंटेजर होगे तो हम find greatest के number of non-negative integral solution यह हमारे पर एकल होजेगा this is equal to अपने की concept का use कर वाज़ेगा 3 plus 6 minus 1 C 6 minus 1 तो हमारे पर equal होजेगा this is equal to 3 plus 6 means 9 9 minus 1 और वाज़ेगा 8 C 6 minus 1 means 5 तो हमारे पर total number of hexagon यह हमारे के दिसे हम 15 में हमने करना है पहले एक वर्टर से करना है select तो हमाज़ेगा 15 C 1 तो हम multiply अब remaining vertex को given condition के हिसाफ से select कर सकते हैं 8 C 5 वेज 6 यह हमारे हमारे hexagon A B C D E F अब यह हो सकते है कि क्या आपता हमने पहले किसको A को split कर रहा हो पहले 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 हो जेंगा की A B C D E F क्या आपता हमने कर और हमने कर रहे हो पहले पहले स्टवाट करो पहले मेंने करो बी को फिर पहले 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 हो चेंज B C C D D E E E F F A तो हमारे पहले आपका 1 2 3 4 5 6 तो मारा एक सिक्स नमबर हो गार से ऐसे बेस आ सकते हैं उसकों लगने है कि यहाँ पर जितना पर ही सिक्स तेम कर लिया काउंट कर लिया है तो करना मोझे को डिवाइड करना पड़ा है तो 6 से दुखर दर गतरर हम पतर ंरे है रे chat happier repetition लिए हो गी अब मैंट से मान लिकिए म हम एब सीदि इफ चीड ऑट यहां सब्सक्राइच बसक्रा बात मार फास एक ही बात है तो यामार एक स्ट बोज़ जीए का इस इस इक टो जीए को 15 सिग्मा 15 सिग्मार फास multiplied by 8 C 5 and this is divides by 6 so the final answer is total number of hexagon is equal to 15 multiplied 8 C 5 divides by 6 I hope you understood it well all the best thank you